और मैं आपको chemistry classes देने का प्रेंद कर रहा हूं इसमें मैं बहुत easy method से आपको class 12th के ncrt का पूरा solution भी बताऊंगा one by one और आप अगर इस वीडियो को पसंद करेंगे, share करेंगे, like करेंगे तो मेरा confidence बढ़ेगा और हम आपके लिए और वीडियो बनाएंगे आज हमारा जो पहला टापिक है वह लें स्वाडिर स्टेज के नाम से है पहला जो लेशन है वो लेशन फर्ष्ट है को सवस्था या सबसे पहले में इस पर आने से पहले हम यह आपको बता दे कि ठोस कहते किसे हैं नहीं कि तो पतार की वह अवस्था जिसमूँ उसके घटक न जेहां घटक कर जिस से मिलके कोई ची बनता है वो इतब वह सकते हैं जालक में संतिव्प शंकुलित क्रोश पैट होते हैं रियों गति अस्वात करते हैं प्रोश कहलते हैं यह अपने अच्ष पर ही टंपन कर सक तो जोटे चोटे चोटे पर रोते हैं उनको आप आयन माल सकते हैं आप उसको सबसे पहले हम आते हैं कि जो पदात होता है इसको समझना जबूरी है कि पदात की भौतिक वस्ताय होती है है तक करके हम इसकी पता लगाने पाहर से उसको भौतिक गुड़ कहते हैं वह थोस रूप में हो सकता है और गैस रूप में हो सकता है अच्छा बने किससे होते हैं चाहे सब्सक्राइब उनको अभय करना सकते हैं यूजिस में इसको इस्ट्रक्चर उनिट्स परवाण हो सकते हैं पर्टिकल आपको बता दूं यहां लिकुड यह गायस है परवाल से बने हो चाहे आएन से बने हैं आप देख रहे हैं कि यहां पर आयन है वो देंस पायक है बहुती नजदी में और जो कड़ों के बीट जैसे इनके बीट के अगर दूरिया जो होती है उसको कहते हैं अंतरा आर्विक दूरिया तो यह क्या करते हैं यह अपने अट्स पर ही दाउते गोल सकते हैं कि अधिया दूसे तो लिकुड में आते हैं यहां देखिए शॉलिट की तुन नाव गेच में अंतरा आर्विक बल सबसे ज्यादा होता है यहां देखते हैं यहां दो कड़ों के बीट ए और वी करनके बीट में जो दूरिया फोड़े बढ़गी यह इसकी अंतरा आर्विक द आर्विक दूरी कहते हैं और इंट्रा मालीकोलर स्पेस और अंतरा वाल इसमें सबसे कम होता है यानि हम एक बार बताएं पी अंतरा व्यूश्टर्स की बात करें तो सबसे कम फारट में उससे अधिक लुकड में और सबसे अधिक भैस में होती है इसलिए गैस आप देखे क कि पूरे कमनें फाइल जाती है लुकुट देखिए कि वो जिस बर्दन रखा जा तो उसका आकार राण कर लेता है लेकिन वह सकते हैं उनके जो कड़ होते हैं वह अपनी फोजिसर कुछ नहीं करते हैं बलकि एक ही जगह पर कंपर करते हैं और यह तीनों जो हैं वह बने परवान से बन सकते हैं और तो कोश में क्या होता है कि यह तो यह सब इसके सब्सक्राइब करते हैं अब हम आते हैं कि प्रवान से मिलके बने होएं अगर हम इसकी बात करें तो हम भी ठोस के है मतलब है हमारी वी जो समय सदात्मक और काई होती है मैं इसको क्या कहते हैं यह तो में आप इंटों को ले लिए जी एक ही आकार्टी होती है उसको दीडे दीडेट के उपर एक जोटे जाते तो लटीस बनता जाता या पुरी प्रूटिस वाल कहते हैं यहां पी देखिए जो आधिट की प्रपरटीज के उसमें दिश्चित आकार होता है आयन होता है यानि सब्सक्राइब होता है इसमें और अभवी करों की स्थिख्या निश्चिन होती है यह यह लेकिन यह कहीं हिल नहीं सकते हैं और यह संपीड होता है और इसलिए कटोर होते हैं यह क्या होता है वह नरब होता है उसके मारूं के तो वह है है कि इस पिल कर जाए और इसे पोगहें जो होती है हूं तो हमाय च्रव तपक्राइब है होटेच वानिा धो इतका चार प्रकार होते हैं और तो जिसको मौलिकटर सॉडिक कहते हैं चाहिष निचक्राइब इसको कोवालेंट कहते हैं और इसको उड़े जोड़े हो जब जो आते हैं यांगों से अधिक जब साहिते हैं है सब्सक्राइब करें जैसे यह दो बल है यह विकुल आपके निकुछ चिपक गए तो यह क्या है प्लोज पैटिंग अब तो चार प्रकार के होते हैं और भी को सैसे योजी टोर्ष धात्वी टोर्ष आज इसमें जो पैकिंग होती है यानि परवार की अन्पी आयर की तो यहा यह को सब्सक्राइब करें जो यूनिट है यह घंटक कर रहे होंगे इसको मालिकूल कहते हैं और यह आपस में दूसे दो इस से जुड़े होते हैं उनको दूलपल वाड़ बल दूटर वाल्स बल कहते हैं उनुदा इसमें ठोश-व फोटू इसको बल बडीसि का उधाए य प्रवल्ट जो जटाबल के बारा जुड़े रहते हैं इन में घटक होते हैं जिन से मिलकर के सचेट बनते हैं उनकी इकाईयां जो है परमाल के लाती है इसका उधायन दायमंड या ग्रेफाइट की जिद्यात को कर सकते हैं धासिटोस में बाद्धुदाकसन बल होता है इसकी जो इकाईयां होती हैै जिन से मिलकर के घटक फोस्ट बने होते हैं जैसे इसमें आपका चांदी है एव जी कापर है और यहांपर यह यानि इसको सोना करते हैं इसमें जो तो से मिलके बनाएं इसको कहते हैं इसको सॉलिट कहते हैं इनके वीट में जो बड़कों को चोड़ने वाला जोबन होता है इसको परवल कोलाम्बिक कहते हैं इनकी जो इकाईयां होती है और आप ज्यानते कि आयन दो ही प्रकार को थे पास्ट्यों निगेट्व जैसे आप रखिए मैंने उदाना दिया आपड़ के सिए तो के सिए मैं अब यहां पर नभख कहने वाला हम लोगों फाटेश में प्लत होगा यह मैंने की बैलेंसी दो हो है और प्रूरीन की माइनस से पूरती है लेकिन यहां पर माइनस नहीं यहां पर दो लगा हुआ है तो इस प्रकार हमने आपको ठूस के पारें बता है कि चाल प्रकार के कि प्रकित के अधार पर दो भागों में बाठ सकते हैं यह वे इसका आधेस के लिए हैं यहां सक्षर पढ़े मैं आपको एक चीज़ बता दू कि जैसे माली जे कि एक उधार ने जे कि यह एक यूविट है अकर किसी मकान में एक ही प्रकार की या एक ही बट्के से लाईवी फिर्पी लिया जाए तो यह इसकी एक यूविट है है जिसको करते ही काई कर अगर काई कोई भी इसमें और यह कर भी कराता है चाहिए इसको आप आ अज को आएट कर लिजे इसको आप अरू कर लिजे इसको आप कर सकते हैं आड़ों कर सकते हैं यह जो पूरा का पूरा है यह इसका क्रिश्टल करता है तो इस क्रिश्टल की एक कई कहीं करी है तो सब सेव होंगी अब यहां में थोड़ा आप क्लियर कर दो आप इस वह प्रमाण हो सकता है लेकिन आप देख रहें कि इसमें तुह यह बहुत लंबी परास का नहीं है प्रास बता होता देंश इसमें इसमें इस तकार का है बूसा देखिए और यह थैंश्टल कर दोड़ी इसके घटक कर इसमें अधिर नहीं है अगर इसको हम चाकु से काट दें तो इसका जो अगर उसको देखें के मार्ण को सब्सक्राइब बिल्कूल सीधा और अब से चमख रहेगी जैसे हम लोहे को काटते हैं तो देखिए व्यूवर्च जमख रहती है लेकिन यहां पर अगर इसको काटें अब इस प्रकार का थोड़ा बहुत जो है इस तर्फिआरे रहते हैं वह बिल्कुर समतर ने रहते हैं उस्टारीय ठोस में हम प्रवार्स का इप्जाप्पर ले सकते हैं ठीक है और फोस में कोई भी ठोस ने मतलब धाप्री ठोस में किसी का ब्युदान चाहे लोहा हो चाहे वो फोना हो इसमें किस्टलिय को समय होता है यह आपिसी द्रव ही होते हैं आप इसी तीट याने शूपर कूल लिकुड होते हैं जैसे काच हो गया रवर हो गया तिक यूज्या हो गया यह सब आक इस देट होते हैं अब अब आप यह कोईंट में आप साथ पॉइंट पर डिसकस करेंगे आगे किस्टली स्की बात करेंगे तो इसका निश्चित आकार होता है जानी इसकी जैमितियों होते हैं यह इसमें आप अमकित अगार होता है कि तो बनाग वहता है इन मलब क्रिस्टलाइन सॉलिट का निश्चित होता है यह अगर सव डिशन्टिग्रेट पानी जैसे उबलता है तो तो वह उस्वाइट पूलेगा लेकिन इसमें इसा नहीं है इसमें नहीं होता है क्यों के जो कण होते हैं इसको गलाने के लिए अलागलक के जोग में अलागलक वे ताप्रम क्या अवसक्ता होती है इस पीज़ते हैं तीसा देखें विद्लन में मैंने भी बताएक इसको काटा जाए तो विर्पुल चिकना और चमकदार जो है कि रारे जोए हमें दो टूक्रेट होते हैं इसमें इसा नहीं होता है तो नहीं होती है और अभिलाच्ण होती है अब लाच्छड़क के बारे मनें आपको बता दिया इसलिए मनें विर्पुल दिखा यहां देखिए और नहीं होती है प्रफ्रिप आगार पकी नेचर की बात करें तो यह संद सिक्टावुत करते हैं और यह संद सिक्ता होती है और इसमें शानरी पॉस्टा और धूटवर्भ एक संदस्क्रा और इसमें फिर टो और फिसे यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर लगने की वह यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर साती है है कि बिविन प्रकार के खोश इसको कर प्रोटिवली हम इसको जो है डिसकस करते हैं कि मैंने इसको जोए खोश का प्रकार अवरिकर्ण बंदल आकासंपल उधारण बहुतिक प्रतिक बाद्वु चलकता और रल्लाइं पर डिवाई करें यानि कुछ साल साथ बेस्ट पर इसमें खोश का प्रकार जो होता है मालने यह कि इसमें हम आर्विक खोश की बात कर रहे ह आर्विक खोश वह थी प्रकार करोते हैं है अधरवी नाम कोलर रूविये पोलर और हाडोजन बांदल यानि आई भेट्रोजन अवंदम चेंप्रेशन पर हदूगे जो आते हैं वह लिक्योड यामक्त शुटें ओंप्रेशन होते हैं ऐवलाज फूट लौट तुक्रशन म होते हैं कि से मिली तो सबने सबने से होते हैं इसे फल्ण ओ मत पास आते हैं सकते होता है एक एफ खरया होती है और हाडोजन अबन दिट जो होते हैं उसमें हाडोजन आपन पाए आता है उदारन लेते हैं इसमें आपनी खोस का उदारन आरगन कर्णा कलराइट और हाडोजन कर्ण टायक्साइड और हाडी वहते की पुलायम बदू चलकता यह विद्धूत प्रवाहित नहीं होती है इसमें प्रवाहित नहीं होती है अप्लाइट अक्ताधिक निमिन यह बहुत है जैसे घर्माय है वैसे यह जाते हैं कि दुर्भी कोश् लेते हैं मुलाइम चूले में और विद्जु तोर्णी होते हैं तता इनका गलना और निम्न होता है कि उसके आए थे हैड्रोजन आवनित व्यूज को सोते हैं और अडूज़न यानि अड़ों से मिलके बने होते हैं इन नर्वों के मत जो हाड्रोजिन आपन होता किसी दूसरे से चिपके रहते हैं उदारन है इसका इस्टूओ बर्फ यानि बर्फ जो है यहां बहुति परके जिसी कटोर होती है छूने में बहुत कटोर लगते हैं और यह भी कोई विद्दू जो है हुआ है विद्दूर के कुछ आलप होते हैं बनाक इनका मिन्यूम होता है है अब यहां सेकंड इस्टेप पर आज फोस को रखते हैं इसके आपने यह आयन से मिलकर के बने होते हैं इनके मद्द जो आकरसन बलपाया तो कुलामी या इस्थिव बद्दू बलपायाता है उदा यहां इसके उपर यहां रखते हैं लेकिन इसमें एक होता है निगेटिव होता है जैसे नमक ले लिजे उसको पठक दीजे उसके उसको तूर जाएंगे तुग्रों केते हैं होस अवस्था में क्या होता है कि विद्दू नमक ले लिजी उसको विद्दू को टच कर दीजिए उसमें करण नहीं आएगा लेकिर अगर उसी नमक के मतलब जो ब्रेले को आप पाले में बोल दीजिए और फिर उसको छुए तो बहुत तेज कर नुमाता है इसका जो गलन अगात वर्दे होते हैं यानि इसको पीटा जा सकता है और तर्न यानि इनके तार खीचे जा सकते हैं विद्दू चालक होते हैं जितनी विधात में होती है क्योंकि वह पाश्ट्यू आयन जो देते हैं तो और अध्याधी कुछ होते हैं इनको गलाने में बहुत ज्यादा उर्जा की जरूरत होती है इसको कहते हैं इसको कहते हैं इनके मत जो बल पाया जाता है वह स्यूजिक बंद पाया जाता है है उजान लेते हैं कैसाई ओटू पार्ट कैसाई सीग जैनी सिलकान करवाइड फीरा कि यह कट्वर होते हैं और विद्दूत रोधी होते हैं इनका जो गलना पता अक्रेदी कुछ होता है लेकिन यह पेक्षियों में कि लिए कर दूं कि लिए नाइट्राइट और कारवन यह जो कारवन गरिफाइड यह मुलाया होते हैं लेकिन यह चालब होते हैं और यह अपवाद है लेकिन इनका जो रहलां को अच्छ होता है तिस प्रकार मैंने आपको आज बिभिन प्रकार के टोसों के मत्ध जो है सेवन बेस पर हमने यह पूरा का पूरा टॉपिक वर स्वरी इनका चुछी सेग्मेंट मैंने इसका फिनिश कर दिया